हाय एवरीवन, मैं इंद्रजीत एक बार दोबारा से आप लोगों को स्वागत करता हूं इस वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं जन्म प्रमाण पत्र के बारे में, birth certificate के बारे में, कैसे आप online birth certificate बना सकते हो। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि जन्म प्रमाण पत्र आज के टाइम में कितना अधिक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट बन गया है। बिना जन्म प्रमाण पत्र के आप अपने बच्चों को एडमिशन भी नहीं दिला सकते हो कोई भी स्कूल में। दोस्तों, मैं आगे चल के आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे जन्म प्रमाण पत्र बना सकते हो आप ऑनलाइन। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आगे का जो भी प्रोसेस है दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे इस वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। अगर आप स्किप करके वीडियो को देखते हो तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करता हूं अब और आप लोगों को बताता हूं कि कैसे जन्म प्रमाण पत्र ऑनलाइन बना सकते हो आप।
तो दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को birth certificate बनाने के लिए बर्थ एंड डेथ रजिस्ट्रेशन के साइट के ऊपर आना होगा। दोस्तों, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये साइट का लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर एक यूजर लॉगिन लिख रहा है। यूजर लॉगिन के बाद आपको यहाँ एक यूजर आईडी पूछ रहा है और पासवर्ड पूछ रहा है। तो दोस्तों सबको को यहाँ पर जनरल पब्लिक साइनअप पे क्लिक करना होगा। जनरल पब्लिक साइनअप पे क्लिक करने के बाद आपको एक यूजर आईडी और पासवर्ड बनाना होगा। दोस्तों, बनाने के बाद आपको वापस से लॉगिन करना होगा। तो दोस्तों, मैं अब एक यूजर आईडी बना लेता हूँ ये साइट के ऊपर, उसके बाद मैं यहाँ से लॉगिन करूंगा इसको। तो दोस्तों, सबसे पहले यूजर आईडी बनाने के लिए आपको जनरल पब्लिक साइनअप पे क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों देख सकते हो ये जो यूजर नेम है, यूजर नेम को आपको डालना है, अपना जो भी नाम है आपका। उसके बाद दोस्तों यूजर ईमेल आईडी पूछा है, तो जो भी आपका ईमेल आईडी है दोस्तों डाल दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों उसके बाद दोस्तों फोन नंबर आपका पूछा जा रहा है, तो जो भी आपका फोन नंबर है डाल दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों ये फोर्थ कॉलम पे आपका जब भी बेबी का हुआ वो डेट को और उसका ईयर को सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से। उसके बाद दोस्तों आपको ये कॉलम में स्टेट सेलेक्ट करना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद सब डिस्ट्रिक्ट को आपको सेलेक्ट करना है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों विलेज या टाउन जो भी आपका है ये कॉलम से सेलेक्ट कर लोगे। उसके बाद रजिस्ट्रेशन यूनिट को आपको सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों चलिए मैं भरता हूं और आपको साथ साथ बताता हूं। तो देखिए दोस्तों यहाँ डाल दीजिएगा। फोन नंबर डालने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको जब भी आपका बच्चा का जन्म हुआ वो जन्मदिन को सेलेक्ट करना है आपको। जन्मदिन सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दो, यहाँ पर आपको ये कॉलम जो दिख रहा है इस पर आपको अपना स्टेट को सेलेक्ट करना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको दोबारा से यहाँ पर सेलेक्ट करने को पूछ रहा है, तो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा यहाँ से दोस्तों। उसके बाद दोस्तों जो भी आपका यहाँ पर टाउन या विलेज है आपको सेलेक्ट कर लेना है ये कॉलम में।
उसके बाद दोस्तों आप ये जो कैप्चा कोड देख रहे हो, कैप्चा कोड को आपको फिल करना है। पे जैसे आप क्लिक करोगे दोस्तों तो देख सकते हो यहाँ पर डेट एंड, तो दोस्तों जो भी आप ईमेल आईडी डाले थे birth and date registration site के ऊपर से एक आपका ईमेल आईडी पे मैसेज आएगा। तो दोस्तों वो मैसेज को आपको खोलना है। तो चलिए दोस्तों अब मैं मैसेज को ओपन करता हूँ।
तो दोस्तों जैसे आप सबमिट पे क्लिक करोगे तो आपके एक ईमेल आईडी पे एसएमएस जाएगा ये साइट की तरफ से। तो देख सकते हो दोस्तों ये साइट की तरफ से मैसेज आया हुआ है मेरे ईमेल आईडी पे। तो मैसेज को मैं ओपन करूंगा। ओपन करने के बाद आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ बर्थ एंड डेथ रजिस्ट्रेशन का ये जो साइट है उसकी तरफ से एसएमएस आया हुआ है। तो ये जो देख सकते हो copy link to your browser, तो ये लिंक पे आपको डायरेक्ट क्लिक करना है दोस्तों। क्लिक करने के बाद आपको एक यूज़र आईडी यहाँ पर डालना है। यूज़र आईडी डालने के बाद दोस्तों न्यू पासवर्ड डालना है। न्यू पासवर्ड डालने के बाद कंफर्म पासवर्ड पे क्लिक करना है। जैसे आप कंफर्म पासवर्ड पे क्लिक करते हो तो देख सकते हो दोस्तों स्क्रॉल डाउन करके आप नीचे जाओगे और यहाँ पर कैप्चा कोड एक फिल करने के लिए बोल रहा है। तो जो भी कैप्चा कोड है आपको यहाँ पर डाल देना है। कैप्चा कोड डालने के बाद सबमिट पे क्लिक करना है। तो चलिए दोस्तों मैं जल्दी जल्दी अब भरता हूँ।
तो दोस्तों ईमेल आईडी पे वेरीफाई करने के बाद आपको वापस से ये साइट पे आ जाना है और आपको यूजर आईडी सिंपली टाइप करना है। यूजर आईडी टाइप करने के बाद ये कॉलम में आपको पासवर्ड भरना है। पासवर्ड भरने के बाद ये जो कैप्चा कोड आपका सामने दिख रहा है, ये कैप्चा कोड को आपको फिल करके लॉगिन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे आप लॉगिन करोगे तो आप देख सकते हो ये बर्थ एंड डेथ रजिस्ट्रेशन का ये जो साइट है आपके सामने खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये ऑप्शन में एक होम दिखा रहा है, यहाँ पर एक आपको बर्थ दिखा रहा है और बोल रहा है एड बर्थ रजिस्ट्रेशन। तो आपको एड बर्थ तो आपको एड बर्थ रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों देख सकते हो बर्थ रजिस्ट्रेशन। तो उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर एक सिलेक्ट प्राइमरी लैंग्वेज बोल रहा है। तो दोस्तों सिलेक्ट प्राइमरी लैंग्वेज में जो इंग्लिश है इंग्लिश पे रहने देना। और दोस्तों ये देख सकते हो सिलेक्ट सेकेंडरी लैंग्वेज बोल रहा है। तो मान लो दोस्तों आप प्राइमरी लैंग्वेज में इंग्लिश सेलेक्ट करते हो, ये जो प्राइमरी लैंग्वेज है, और यहाँ सेकेंडरी में हिंदी सेलेक्ट करते हो, तो दोस्तों आपको दो बार फॉर्म भरना होगा। और अगर ये जो सेकेंडरी लैंग्वेज जो दिखा हुआ है इसमें नन पे रहने दोगे आप तो एक ही बार में आप फॉर्म भरोगे ये भरा जाएगा। क्योंकि देखो दोस्तों मान लो अगर आप यहाँ से हिंदी सेलेक्ट कर लेते हो सेकेंडरी लैंग्वेज में, तो आपको एक हिंदी में भी फॉर्म भरना होगा। तो दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर आप दोनों फॉर्म भरना चाहते हो हिंदी में भी इंग्लिश में भी, तभी आप यहाँ पर सेकेंडरी को सिलेक्ट करिएगा, जो भी आपका सेकेंडरी लैंग्वेज होगा। उसके बाद दोस्तों फॉर्म नंबर आपके अकॉर्डिंग सेलेक्ट करना, जो भी आप फॉर्म नंबर को रखना चाहते हो सेलेक्ट कर लीजिएगा।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ पूछ रहा है, तो जो भी आपका बच्चा का डेट ऑफ बर्थ है आप ये कॉलम में डाल दोगे। उसके बाद उनका यहाँ से जेंडर सेलेक्ट कर लोगे, जो भी जेंडर है आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों फर्स्ट नेम जो भी आप अपना बच्चा का रखे फर्स्ट नेम भर दीजिएगा। उसके बाद मिडिल नेम पूछ रहा है, लास्ट नेम, तो दोस्तों जो भी मिडिल नेम रखोगे वो भर देना, लास्ट नेम होगा तो लास्ट नेम भर दीजिएगा। मान लो एग्जाम्पल के लिए मैं बता देता हूँ, अगर मान लो आपका बच्चा का नाम है विवेक कुमार, तो फर्स्ट नेम में विवेक भरना होगा आपको और लास्ट नेम में कुमार भरना होगा। मान लो आप टाइटल लगाते हो विवेक सिंह, तो फर्स्ट नेम में विवेक होगा और लास्ट नेम में सिंह होगा। अगर मान लो विवेक कुमार सिंह करना चाहते हो दोस्तों, तो फर्स्ट नेम में विवेक और मिडिल नेम में कुमार होगा और लास्ट नेम में सिंह होगा। तो ये दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दिया हूँ। अगर दोस्तों आप अपना बच्चा का आधार कार्ड बनवा लिए हो तो आधार नंबर डाल देना, अदरवाइज छोड़ देना ये कॉलम को। उसके बाद दोस्तों प्लेस ऑफ बर्थ, कहाँ पर जन्म हुआ था, यहाँ से आपको B L D G number and name select कर लेना है, जहां पर जन्म हुआ था बच्चा का। उसके बाद हाउस नंबर यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। हाउस नंबर सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर स्टेट लैंड नेम सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों लोकेलिटी पोस्ट ऑफिस जो भी वहां का होगा आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों स्टेट सेलेक्ट करना है यहाँ पर से आपको। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद जो भी पिन कोड है आप पिन कोड को डाल दीजिएगा। तो दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आपके आधार कार्ड में जो भी एड्रेस होगा,
इसका मतलब कि बच्चा का जो भी फादर है उसके आधार कार्ड में जो भी डिटेल्स होगा उसी को आप यहाँ पर फिल करिएगा। उसके बाद दोस्तों फादर इंफॉर्मेशन, तो जो बच्चे का पिता है उसका यहाँ पर नाम दे देना है। उसके बाद दोस्तों आधार नंबर उनका डाल देना है। आधार नंबर डालने के बाद ईमेल आईडी भर देना है। आईडी भरने के बाद दोस्तों यहाँ पर मदर इंफॉर्मेशन पूछ रहा है, तो मदर का जो भी इंफॉर्मेशन है डाल देना है दोस्तों, उनका मिडिल नेम है तो डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आधार नाम, उसके बाद दोस्तों आधार नंबर पूछ रहा, तो जो भी मदर का आधार नंबर है आप डाल दोगे। उसके बाद ईमेल आईडी डाल दोगे मदर का। उसके बाद दोस्तों देख सकते हो address of the parents at the time of birth of the child, तो मतलब जो भी आपका एड्रेस था जब बच्चों का जन्म हुआ था तो वो एड्रेस को आप यहाँ से भर लोगे ये कॉलम में जो भी पूछा गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर परमानेंट एड्रेस ऑफ पेरेंट्स, तो परमानेंट एड्रेस जो भी है आपका यहाँ से भर दोगे। मान लो दोस्तों आप परमानेंट एड्रेस भर रहे हो पहले और ये एड्रेस को भरे हो बाद में, तो आपको परमानेंट एड्रेस भरने के बाद ये जो please check please check if the information address same as the permanent address, तो इस पे आप क्लिक कर दीजिएगा। एक ही बार आपको भरना होगा, दोबारा मेहनत नहीं करना होगा। उसके बाद दोस्तों ये जो देख रहे हो सेव, तो ये सेव पे क्लिक कर देना। सेव पे जैसे आप क्लिक करोगे दोस्तों ये जो फॉर्म है सेव हो जाएगा। फॉर्म सेव हो जाने के बाद दोस्तों आप सेव हो जाने के बाद दोस्तों आपको एक इसी साइट पे आ, मतलब पेमेंट करना होगा, कुछ ही रुपया का पेमेंट आपको करना होगा। और पेमेंट करने के बाद दोस्तों आपको इसी साइट पर से डाउनलोड कर लेना है birth certificate को, बस आपका काम हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मैं धन्यवाद देता हूं आप लोगों को।